अस्सलाम वालेकुम friends, I am Malik Zeeshan and you are listening to code with Malik Zeeshan. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Constructor के बारे में। Constructor बेसिकली क्या होता है, Constructor एक फंक्शन होता है। ये मैंने एक प्रोग्राम लिखा है, ठीक है। इसमें मैंने एक चेक नाम की क्लास बनाई है और इसमें मैंने एक पब्लिक के अंदर फंक्शन बनाया है जिसका नाम मैंने डिस्प्ले रखा है और मैंने सी आउट दे दिया फंक्शन is called. और यहाँ पे मेन फंक्शन में मैंने क्या किया, ये चेक नाम का मैंने जो मेन फंक्शन के अंदर मैंने जो चेक क्लास बनाई थी उसका एक ऑब्जेक्ट डिक्लेयर कर दिया सी नाम का और मैंने उस फंक्शन को कॉल कर दिया सी डॉट डिस्प्ले। अब देखो ये जो फंक्शन है हमारे पास, अब देखो इसमें और Constructor में क्या डिफरेंस है हम देखते हैं। देखो मैंने लिखा है constructor is a special type of function. जो Constructor होता है बेसिकली वो फंक्शन तो होता है। क्लास में दो चीज़ें होती हैं हमारे पास, एक होती है डेटा मेंबर, यहाँ पे वो मैंने नहीं लिखे, कुछ भी आप लिख सकते हैं, नेम, उसका रोल नंबर, कुछ भी, ठीक है। और दूसरा होते हैं मेंबर फंक्शंस, ठीक है। तो ये डिस्प्ले का एक मेंबर फंक्शन है। तो इसमें और Constructor में क्या फ़र्क है, Constructor बेसिकली एक मेंबर फंक्शन ही है और उसमें क्या डिफरेंस है कि वो कह रहा है ये Constructor जो होता है ये स्पेशल टाइप का फंक्शन होता है, कुछ स्पेशल होता है। इसमें क्या डिफरेंस होता है, constructor have no return type. ये देखो हम यहाँ पे आते हैं, ये मेन फंक्शन के अंदर हमने लिखा है रिटर्न जीरो, हम कोई ना कोई चीज़ रिटर्न करवा रहे हैं। अगर आप डिस्प्ले के फंक्शन से कुछ रिटर्न करवाना चाहते हैं तो ये इसकी हम डेटा टाइप चेंज कर देंगे। फर्ज करते हैं हमने कोई नंबर रिटर्न करवाना है तो हम यहाँ पे इंट लिख देंगे। अगर हमने कोई करेक्टर रिटर्न करवाना है हम यहाँ पे सी एच ए आर लिख देंगे, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ना कुछ रिटर्न करवाएंगे और जहाँ पे ये फंक्शन कॉल हो रहा होगा यहाँ पे वैल्यू रिटर्न हो जाएगी। तो कुछ भी हम इसमें आम फंक्शन जो होते हैं उसमें रिटर्न करवा सकते हैं, बट जो Constructor होता है उसमें कुछ भी रिटर्न टाइप नहीं होती। अब इसी को हम चेंज करते जाते हैं। मैं वाइट को ख़त्म कर देता हूँ क्योंकि इसमें रिटर्न टाइप नहीं होती, ठीक है। उसके बाद उसने कहा constructor name is same as name of the class. अब यहाँ देखो, यहाँ पे क्या होता था, हम फंक्शन का कुछ भी नाम रख देते थे, इनपुट, आउटपुट, डिस्प्ले, कुछ भी हम अपने से नाम रख देते थे। बट वो कह रहा है यहाँ पे जो Constructor का नाम होगा वो सेम टू सेम क्लास के नेम की तरह होगा। क्लास हमने चेक के नेम की बनाई है तो हमें फंक्शन का नाम भी चेक रखना पड़ेगा, जो क्या होगा, Constructor होगा, ठीक है। मैंने इसको चेक कर दिया। उसके बाद वो कह रहा है जो constructor is called automatically when object is created. अब देखो यहाँ पे हमने फंक्शन बनाया था डिस्प्ले का, तो यहाँ पे हमने उसको कॉल किया, बट वो कह रहा है कि यहाँ पे इसको कॉल करने की जरूरत नहीं है। जो Constructor होता है वो ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है जब भी हमारा ऑब्जेक्ट क्रिएट होता है। अब यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है तो वो कह रहा है कि ये फंक्शन खुद ब खुद ही कॉल हो जाएगा, ठीक है। Constructor called automatically when object is created. उसके बाद वो कहता है constructor is used to initialize data member. अक्सर औकात क्या होता है कि हमने जो डेटा मेंबर यहाँ पे यूज़ किए होते हैं उसको इनिशियलाइज करने के लिए Constructor का हम यूज़ करते हैं। इस चीज़ को हम नेक्स्ट देखते हैं, पहले मैं आपको इसको रिटर्न कर इसको एग्जीक्यूट करवा के दिखाता हूँ, ठीक है। तो इसकी समझ आ गई है ना, मैं इसको एग्जीक्यूट करवाता हूँ।
मैं सॉरी इसके अंदर मैंने लिखा हुआ है फंक्शन is called, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ constructor is called, constructor लिख देता हूँ, ठीक है, Constructor is called, ठीक है। मैं इसको रन करवाता हूँ तो ये देखो स्क्रीन पर उसने डिस्प्ले करवा दिया Constructor is called, ठीक है। अब देखो, अब मैं जो लास्ट पॉइंट बताया था मैंने मैंने ये लास्ट पॉइंट बताया constructor is used to initialize data member. हमने जो डेटा मेंबर यूज किए होते हैं, फर्ज करते हैं प्राइवेट के अंदर मैंने यहाँ इंट एज का डिस्प्ले किया हुआ, एक डिक्लेयर कर दिया इंट एज, ठीक है। अब Constructor के अंदर हम क्या करते हैं, Constructor को बेसिकली ज्यादातर यूज ही क्यों किया जाता है, वैल्यूज को इनिशियलाइज करवाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं यूजर से पहले इंटर करवा लेता हूँ एज, मैं मैसेज डिस्प्ले करता हूँ एंटर the age, ठीक है। तो यूजर क्या करेगा, एज को एंटर करेगा, उसके लिए मैं सी इन स्टेटमेंट का यूज करता हूँ और मैं लिख देता हूँ एज, ठीक है। अभी देखो हमने सी इन करवा दिया। अब मैं क्या करता हूँ, मैं इसको स्क्रीन पर डिस्प्ले करवाता हूँ, इसी फंक्शन के अंदर भी करवा सकता हूँ, या मैं कोई नेक्स्ट डिस्प्ले का फंक्शन बना के उसके मैं नेक्स्ट एक फंक्शन बना लेता हूँ। ये मैंने Constructor फंक्शन बनाया जिसके अंदर मैंने वैल्यू यूजर से ले ली। हम ऐसा भी बोल सकते हैं कि वैल्यू को इनिशियलाइज करवा दिया, या आप अगर यूजर से नहीं लेना चाहते Constructor के आप अंदर इसको इनिशियलाइज करवा दो, एज इक्वल टू नाइनटीन, ठीक है, आपने ये दे दिया। उसके बाद आपने एक फंक्शन बनाया डिस्प्ले का। अब देखो इसको कैसे बनाना पड़ेगा, वाइड डिस्प्ले, और इसके अंदर हम ब्रैकेट्स के अंदर क्या लिख देते हैं, सी आउट एज को हम डिस्प्ले करवा देते हैं, ठीक है। एज को हमने डिस्प्ले करवा दिया। अब क्या करना पड़ेगा इस Constructor के थ्रू, अब देखो जो हमने ऑब्जेक्ट बनाया, ऑब्जेक्ट बनाते ही हमारा Constructor कॉल हो गया और हमारी वैल्यू इनिशियलाइज हो गई। सबसे पहले प्रिंट होगा स्क्रीन पर Constructor is called, और उसके बाद एज हमारी इनिशियलाइज हो जाएगी। अब हमने एज को कहाँ पे डिस्प्ले करवाया है, डिस्प्ले के फंक्शन के अंदर। इस ऑब्जेक्ट के थ्रू हम डिस्प्ले के फंक्शन को कॉल कर लेते हैं और यहाँ पे अब देखो मैं आपको रन करवा के दिखाता हूँ। तो ये देखो स्क्रीन पर डिस्प्ले हुआ Constructor is called, और उसके बाद जो हमने एज इनिशियलाइज करवाई थी वो उसने क्या कर ली है, उसने दोबारा से ले लिया। अगर हम यहाँ पे यूजर से ले लें, हम यहाँ पे लिख दें एंटर एज, ठीक है, यूजर एंटर एज करेगा और हम उसके लिए सी इन करवा देते हैं जो हमने पहले स्किप कर दिया था। तो हम अब इसको देख लेते हैं, इसको भी। ये देखो यूजर से पहले सबसे पहले डिस्प्ले करवाएगा Constructor is called, और उसके बाद वो कह रहा है एंटर एज, मैं लिखता हूँ ट्वेंटी फाइव और उसने ट्वेंटी फाइव को स्क्रीन पर डिस्प्ले करवा दिया, ठीक है। I hope so कि आपको समझ आ गई होगी। एक मरतबा फिर आप इसको देख लेते हैं। Constructor is specially type function, special type का फंक्शन होता है। Constructor बेसिकली मेंबर फंक्शन ही होता है। क्लास के अंदर यूज होने वाले फंक्शन की तरह का Constructor भी एक फंक्शन ही होता है, but constructor have no return type, उसकी कुछ भी रिटर्न टाइप नहीं होती, ठीक है।
उसका जब रिटर्न टाइप नहीं होती तो साफ ज़ाहिर है यहाँ पे डेटा टाइप भी नहीं होगी उसकी, ठीक है। Data type basically return type ही होती है, ठीक है, वो उसकी नहीं होगी। उसके बाद हमने कहा constructor name is same as name of class, ठीक है, जो Constructor का नाम होगा वो क्लास के नाम की तरह बिल्कुल सेम ही होगा। उसके बाद हमने बोला constructor is called automatically when object is created. जब ऑब्जेक्ट हमारा क्रिएट होगा तब हमारा Constructor खुद ब खुद कॉल हो जाएगा, हमें इसको कॉल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद मैंने बोला constructor use to initialize data member. ज्यादातर Constructor को यूज ही क्यों किया जाता है, Constructor को वैल्यू को इनिशियलाइज करवाने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। और हाँ, अब I hope so कि आपको इसकी समझ आ गई होगी कि Constructor ऑटोमेटिकली कॉल हो जाता है, उसको कॉल करने की हमें जरूरत नहीं पड़ती। मैं अगर इसको यहाँ पे डिस्प्ले के फंक्शन को कट करता हूँ और इस डिस्प्ले के फंक्शन को भी मैं कट कर देता हूँ और इसके अंदर इसको जी इसको भी मैं कट कर देता हूँ। अब क्या बचा हमारे पास, सिर्फ स्क्रीन पर यह डिस्प्ले करवाया हमने, एक Constructor बना दिया और उसके अंदर हमने स्क्रीन पर डिस्प्ले करवा दिया cout constructor is called. अगर आपने एक से ज्यादा ऑब्जेक्ट बनाए, जैसे मैंने सी बनाया था, सी वन बना दिया और मैंने सी टू बना दिया, तीन ऑब्जेक्ट बनाए। अभी रन करके दिखाता हूँ, तीनों ऑब्जेक्ट के बनते ही तीन मरतबा Constructor कॉल होगा और स्क्रीन पर तीन मरतबा डिस्प्ले हो जाएगा Constructor is called, ठीक है। I hope so आपको इसकी समझ आई होगी। अगर फिर भी किसी किस्म का कोई इशू है, कोई क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।